हलो दोस्तों अंस टेक्निकल जॉब सेंटर योटूब चैनल पर एक बार फिर से मैं आप लोगों का स्वागत करता हूँ तो दोस्तों मैं हूँ प्रभाकन निशाद यानि की निशाद सर और आज मैं अपने योटूब चैनल अंस टेक्निकल जॉब सेंटर पर एक बहुत थी बड़ी कंपनी का न्यू कैमपस प्लेस्मेंट भरती नोटिफिकेशन अपडेट लेके आप लोगों के सामने हूँ तो दोस्तों वीडियोज में बने रहीगा बहुत ही आसान भासा में एकदम सरल तरीके से पूरी जानकारी मैं आप लोगों को इस कैमपस प्लेस्मेंट के बारे में बताने वाला हूँ तो दोस्तों चलिए बिना देर किये हुए हम सारा कुछ बिवरन इस कैमपस प्लेस्मेंट के बारे में जो भी नोटिफिकेशन पे अपडेट्स है उसको मैं आप लोगों को समझाता हूँ और बताता हूँ कि ये कैमपस प्लेस्मेंट जो लगाया जा रहा है वो किस कॉलेज में लगाया जा रहा है कौन सी कमपनी के द्वारा ये कैमपस प्लेस्मेंट लगाया जा रहा है क्या सैलरी मिलने वाली है जॉब लोकेशन कहा होने वाला है सारा कुछ बिवरन दोस्तों म आप लोगों को एकदम सरल तरीके से पूरी जानकारी बताऊंगा तो दोस्तों आप लोग देख रहे होंगे Campus Placement 2024 ITI Requirement in अहमदाबाद सेलरी 18,000 रूपे पर मंद टोटल वैकेंसी 100 पोश्ट है 12th and ITI Pass Candidates के लिए ये कमपनी इस Campus Placement का आयोजन कर रहे है चलिए दोस्तों हम आगे आपको वो नोटिफिकेशन दिखाते हैं ये है वो नोटिफिकेशन दोस्तों आप लोग देख सकते हैं ये जो कमपनी का Campus Placement लगाया जा रहा है दोस्तों वो लगाया जा रहा है मिंडा कोशी Aluminium Limited मैंने पहले ही पताया कि ये जो कमपनी है वो एक बहुत ही बड़ी कमपनी है लिमिटेड कमपनी है दोस्तों मिंडा कोशी Aluminium Limited कमपनी के द्वारा इस Campus Placement का आयोजन किये जा रहा है जोब लोकेशन की बात करें तो एहमदावाद गुजरात आपका जोब लोकेशन रहेगा वर्क की बात करें दोस्तों कि इस कमपनी में क्या वर्क होता है तो इस कमपनी में टू हुलेर एंड फोर विलेर गाडियों के पार्ट्स जो है वो मैनुफैक्टरिंग होते हैं ठीक कि आपने अगर 12 पास किया यानि की 12 पास किया है या फिर ITI किसी भी ट्रेट से पास आउट है तो आप लोग इस कंपनी के इस केंपस प्लेस्मेंट में समलित होने के लिए एलेजिबल हैं ठीक है एज की बात करें दोस्तों तो एज जो इस कंपनी ने रखका है वो है 18 से 30 साल सेलरी 12 पास के लिए जो सेलरी इन्होंने बताया है वो है CTC सेलरी 16,700 रूपे इन हैंड सेलरी 14,700 रूपे पर मंत ठीक है यानि कि आपने अगर 12 पास किया है तो आपको जो ये कंपनी सेलरी देगी वो देगी CTC सेलरी आपकी 16,700 रूपे और इन हैंड सेलरी 14,700 रूपे पर मंत आपको मिलने वाला है बात करें दोस्तों ITI पास केंड़ेट्स के लिए ये कंपनी जो सेलरी देगी वो रहेगी CTC सेलरी 18,000 रूपे और इन हैंड सेलरी 17,200 रूपे पर मंत यानि कि आपको जो सेलरी मिलेगी ITI पास केंड़ेट्स को वो मिलेगी 17,200 रूपे पर मंत इन हैंड सेलरी ठीक है अबर टाइम की बात करें दोस्तों तो अबर टाइम इस कंपनी में चलता है 60 रुपे पर घंटे के हिसाब से आपको अबर टाइम मिलने वाला है फोड फैसल्टी की बात करें तो 800 रूपे मंतली आपका जो पेमेंट है वो कटेगा 800 रूपे पे करना पड़ेगा आपको मंतली में वन टाइम फोड प्लस ब्रिकफास्ट यानि कि आपको खाने का एक टाइम ब्योस्ता कंपनी की तरफ से और उसके लाओं ब्रिकफास्ट जो है वो कंपनी की तरफ से दिये जाएगा लेकिन उसका जो चार्ज है वो 800 रूपे आपको पे करना पड़ेगा मंतली में ठीक है रूम रेंट की बात करें दोस्तों तो 1000 रूपे पे टू लेंड रोड इन एडवांस यानि कि 1000 रूपे पर मंत पर कैंडिडेट्स के लिए इन्होंने रूम रेंट बताया हुआ है यानि कि आपकी रहने की जो ब्योस्ता है वो 1000 रूपे पर मंत आपको पे करना पड़ेगा ठीक है करन्ट ओपनिंग की बात करें तो टोटल जो वेकेंसी ओपन हुई है वो है 100 प्लस पोस्ट ठीक है अब हम आपको बताते हैं कि इस रोजगार मेले का आयोजन कहां पर और किस डेट पर किया जा रहा है तो तिथी है 22 जुलाई 2024 समय है प्राताह 10 बजे से रोजगार म 12 पास ITI पास कैंडिडेट से अगर आप लोग मिंडा को सी अलुमिनियम लिम्टेड कमपनी में जौब करने के लिए इच्छुक हैं तो आप लोग 22 जुलाई 2024 को सुबा 10 बजे से राजकी और द्योगिक प्रसिच्चन संस्थान अली गंज लखनों में पहुँचकर अपना सेलेक्शन इंटर्विव के माध्यम से ले सकते हैं तो दोस्तों ये थी पूरी जानकारी मिंडा को सी अलुमिनियम लिम्टेड कमपनी के द्वारा जो कैंपस प्लेस्मेंट 22 जुलाई 2024 को गौर्मेंट आई टियाई अली गंज लखनों उत्तर प्रदेश में किया जा रहा ह उसकी पूरी जानकारी मैंने आप लोगों को फुल डेटेल से बता दिये तो दोस्तों ये जानकारी कैसी लगी आप लोग कमेंट करके जरूर बताईएगा और अगर हमारी इंफार्मेशन हमारी जानकारी आप लोगों को समझ में आती है तो आप लोग हमारी वीडियोज को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास सेर करिए और लाइक और कमेंट जरूर किये करें मिलते हैं दोस्तों नेश्ट वेडियोज में नेश्ट कैमपस प्लेस्मेंट बढ़ती नोटिफिकेशन अपडेट या गौर्णमेंट जोब अपडेट लेके तब तक के लिए दोस्तों थैंक्यू धन्यवाद जैहिन दोस्तों